mutual fund के कॉन्टेक्स्ट में जब भी हम सोशल मीडिया पर कोई वीडियो देखते हैं या आर्टिकल पढ़ते हैं तो वो वीडियो देखने या आर्टिकल पढ़ने से एक चीज़ का एहसास होता है, शायद आपको भी होता होगा, कि mutual fund में कोई जादू होता है कि आप पैसे डालें, तीन साल में दो गुना, पाँच साल में छः गुना। जनाब, ये सूचनाएँ जो हम वीडियो में या टेक्स्ट में पढ़ते हैं, ये गलत भी नहीं है, लेकिन पूरी तरह से सही भी नहीं है। गलत इसलिए नहीं है कि mutual fund में एक साल में 50 परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट के आसपास का, इवन हंड्रेड परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया हुआ है, इसलिए ये सूचनाएँ गलत नहीं हैं। सही इसलिए भी नहीं, पूरी तरह सही इसलिए भी नहीं है कि कुछ ऐसे भी mutual Funds हैं जिन्होंने एक साल में 20 परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट के आसपास नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। आज हम चर्चा करेंगे कि यदि हम mutual fund से Wealth क्रिएट करना चाहते हैं कि कुछ, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हमें ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होगा। यदि इनमें से कोई भी पॉइंट्स को नज़रअंदाज किया हमने तो शायद Wealth क्रिएट नहीं हो पाएगा। लेकिन इस पर आगे चर्चा करने के पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि Wealth Creation आखिर होता क्या है। साधारण शब्दों में Wealth Creation एक प्रोसेस है जो आपकी सेविंग को ग्रो करता है, जिससे कि आपकी भविष्य की ज़िंदगी में फाइनेंशियली स्टेबल आप हो सके। उदाहरण के तौर पे आज मैं नौकरी कर रहा हूँ, पचास हज़ार रुपये महीने में सेव कर पा रहा हूँ। इस पचास हज़ार रुपये को हम किसी ऐसे एवेन्यूज में इन्वेस्ट करें जिससे कि वो ग्रो हो और रिटायरमेंट के टाइम में हम कंफर्टेबल लाइफ जी सकें। हालांकि जनाब ये सुनने में काफ़ी अच्छा लगता है, आपने देखा होगा फाइनेंशियल वर्ल्ड में कि आपने पचास हज़ार जमा कराए और mutual fund में बारह परसेंट के हिसाब से या बैंक में साढ़े सात परसेंट के हिसाब से एक लाख हो गए दस, दस वर्षों में, आपको लगता है कि आपका धन दुगना हो गया। इसको एक एग्जाम्पल के तौर पे हम चर्चा करेंगे तो हमें समझ में आएगा कि क्या वाकई ये Wealth Creation है जिसे हम Wealth Creation कहते हैं। उदाहरण के तौर पे जैसे मैंने बताया कि आपने पचास हज़ार रुपये आपके पास सेविंग है, इसको आपने सेवन पॉइंट फाइव परसेंट के ब्याज की दर पे बैंक में जमा करा दिया या आपने mutual fund में लगा दिया जहाँ के साढ़े सात परसेंट का आसपास रिटर्न आपको मिल रहा है। दस वर्षों के बाद ये पचास हज़ार रुपये की रकम ये करीब एक लाख पाँच हज़ार छः हज़ार के आसपास हो जाती है। <clears throat> आपको लगता है कि दस वर्षों में बैंक ने पैसे दुगने कर दिए या जहाँ पैसे आपने इन्वेस्ट किए जहाँ साढ़े सात परसेंट का रेट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसने पैसे दुगने कर दिए। अब इसको एक रियल लाइफ एग्जाम्पल में हम बात करते हैं। हमने माना कि आज के दिन में पचास हज़ार रुपये में आप दस ग्राम सोना खरीद पा रहे हैं और दस वर्षों के बाद ये पचास हज़ार सोना जो रुपए अपने बैंक में जमा कराएंगे वो एक लाख पाँच और पाँच छः हज़ार के आसपास हो जाएगी। अब देखना है कि दस वर्षों के बाद उस एक लाख पाँच हज़ार या छः हज़ार जो भी रकम बनती है उसमें से कितना सोना खरीद पा रहे हैं। देखने में तो ये लगता है कि अभी पचास हज़ार मिला, दस वर्षों के बाद एक लाख में पैसे दुगने हो गए। इसका मतलब आज यदि दस ग्राम सोना खरीद पा रहा हूँ तो दस वर्षों के बाद शायद बीस ग्राम सोना खरीद लूँ। लेकिन जनाब यदि इसमें ये हमने एक लाख पाँच हज़ार की जो बातें की ये सेवन पॉइंट फाइव परसेंट के रिटर्न के बेसिस पे की, हमने इन्फ्लेशन को इसमें कंसिडर नहीं किया।
यदि हम इन्फ्लेशन को कंसिडर करते हैं, मान लें कि छः परसेंट अगले दस वर्षों के लिए इन्फ्लेशन रहता है, तो जो इन्फ्लेशन एडजस्टेड रिटर्न होगी पचास हज़ार की at the rate of seven point five percent, वो होगी अंठावन हज़ार के आसपास। इसका मतलब कि यदि आज आप पचास हज़ार में दस ग्राम सोना खरीद पा रहे हैं तो दस वर्षों के बाद इसी पैसे से, चाहे वो एक लाख दस हज़ार मिले, बीस हज़ार मिले, जो भी मिले आपको, उससे आप करीब ग्यारह ग्राम ही सोना खरीद पाएंगे, क्योंकि पचास हज़ार की रकम आपकी बढ़ी अंठावन हज़ार के आसपास। और इस हिसाब से देखते हैं कि दस वर्षों में केवल सोलह परसेंट का इजाफा हुआ, और इस हिसाब से यदि माने तो एक वर्षों में रफ रफ कैलकुलेशन में it comes to one point six one percent. जनाब हम कह सकते हैं कि बेसिकली आपका wealth जो ग्रो हुआ, पचास हज़ार रुपये आपने इन्वेस्ट किए थे और वो ग्रो होके अंठावन हज़ार के आसपास हो गई। And this is called wealth creation. केवल पैसे की रकम देख के हम भ्रमित ना हो जाएं कि आज एक लाख है, पता नहीं बीस लाख में क्या हो जाएगा। जनाब ये तो देखें कि परचेजिंग पावर जो आज एक लाख की है, जब भी बीस लाख मिलेंगे उसकी परचेजिंग पावर क्या होगी और, और उसके हिसाब से इक्वेट करें। यदि वो जो परचेजिंग पावर एक लाख रुपए की आज की है, यदि बीस लाख रुपए उससे अधिक परचेजिंग पावर कर सकती है आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स, टेन ईयर्स, तो आप कह सकते हैं वो wealth ग्रो हुआ। और कितना ग्रो हुआ एग्जाम्पल से आप समझ गए होंगे। आज हम चर्चा करेंगे कुछ ऐसे पॉइंट्स की, जैसे मैंने पहले बताया, जिससे कि आप wealth grow properly, wealth grow करने में आपको सुविधा होगी, सहूलियत होगी। अदरवाइज इसमें से कोई पॉइंट मिस करेंगे तो हो सकता है wealth ग्रो हो, लेकिन जिस रफ्तार से Wealth Creation आप चाहते हैं, wealth ग्रो चाहते हैं, वो शायद ना हो पाए। सबसे पहला पॉइंट्स, हमें किसी भी हालत में इमरजेंसी फंड को मेंटेन रखना होता है। हालांकि इमरजेंसी फंड कितना रहना चाहिए इस पे विभिन्न लोगों का विभिन्न मत है, लेकिन मैं समझता हूं कि नौ से बारह महीने का जो खर्चे होंगे वो आप हमेशा रेडी रखें, जो किसी भी परिस्थिति में उसको यूज कर सकें। ये फंड इसलिए रखते हैं कि हमें नहीं पता कि कल समाज का रुख का ऊंट किस करवट बैठेगा। कोई नहीं जानता था कि कोरोना आएगा। कोरोना जो साल डेढ़ साल जो भी रहे, उस बीच लोगों की परिस्थितियां खराब हो गई, बहुतों बहुत लोगों की नौकरियां छूट गई, किसी की तनख्वाहें कम हो गई। अब जनाब ये सोचें कि यदि किसी की नौकरी छूट गई होगी और इमरजेंसी फंड उनके पास ना रहा होगा तो उन्होंने क्या हुआ होगा। वैसे भी आज के जनरेशन में एक नई प्रवृत्ति देखी जा रही है कि जिस दिन वो नौकरी ज्वाइन करते हैं उस दिन से house loan, car loan, travelling सब चीज़ का अपना बजट बना लेते हैं। मान लीजिए उनको एक लाख रुपए मिलता है तो पूरा बजट एक लाख रुपए का हो जाता है। इससे दिक्कतें क्या होती हैं कि यदि मिसमैच कुछ हो जाए, किसी महीने कोई बीमार पड़ जाए, खर्च हो जाए उसके लिए अधिक, आपने सोचा दस हज़ार खर्च होंगे, दस हो और खर्च हो गए पंद्रह हज़ार, तो जनाब फिर वो इम्बैलेंस हो जाता है। तो एक चीज़ और ध्यान रखना चाहिए कि इमरजेंसी फंड तो नौ से बारह महीने चौदह महीने का जरूर रखें, साथ में जो मंथली बजट बनाएं उसमें कुछ क्वेश्चन जरूर रखें। अब जो भी सेविंग को आप wealth में क्रिएट करना चाहते हैं या आप किसी एवेन्यूज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आप ये देखें कि आप ऐसे एवेन्यूज में इन्वेस्ट करें जहां या तो कुछ कमीशन ना हो या कम से कम कमीशन हो। क्योंकि हम mutual fund के कॉन्टेक्स्ट में बातें कर रहे हैं कि mutual fund के थ्रू आप कैसे wealth क्रिएट कर सकते हैं, तो हमें ये ध्यान रखना पड़ेगा, ये कोशिश करनी पड़ेगी हमें कि हम नो कमीशन mutual fund में इन्वेस्ट करें, no commission plan of mutual fund में इन्वेस्ट करें। अब सवाल ये है कि हालांकि हमारे इस वक्तव्य से हमारे बहुत सारे व्यूअर्स नाराज़ हो जाते हैं, बहुत लोगों ने मुझे चेतावनी भी दी है, खैर ये उनका काम है, वो चेतावनी दें, हमारा काम है एनालिसिस करना और अपने व्यूअर्स को फैक्चुअल पोजीशन से अवगत कराना। तो mutual fund के बाज़ार में आज के दिन में दो तरह की पर्सनैलिटीज़ हैं। नोमेनक्लेचर कुछ भी हो सकता है। एक पर्सनैलिटी ऐसी है जो आपको केवल mutual fund का नाम बताता है और वो आपका फॉर्म भर के एएमसी के ऑफिस में या जहां भी जमा करना तो वो जमा करा देता है। तो यदि ऐसी परिस्थिति यदि आपके यदि इस एवज में हम कुछ 0.5% या 0.79 या एक परसेंट के आसपास वो कमीशन देते हैं अपने इन्वेस्टमेंट पे ऑन बेस्ड ऑन NAV, तो मैं समझता हूँ केवल mutual fund का नाम बताने के लिए और फॉर्म को वहाँ जमा करने के लिए, इसके लिए हम एक परसेंट को कमीशन दें तो शायद मैं ना दूँ। हालांकि हो सकता है कि आपको ऑनलाइन ज्ञान ना हो, आपके पास समय नहीं हो, आपको ये नहीं पता हो कि किस mutual fund में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो शायद ये सुविधा आप ले सकते हैं। लेकिन सामान्य अवस्था में आज के दिन में जो स्पेशली यंग जनरेशन हैं वो कंप्यूटर से भी हैं, उनको बहुत सारी बातों का ज्ञान रहता है और चूंकि mutual fund का केवल यदि नाम ही बताना है तो इसके लिए शायद एक परसेंट ना दें। दूसरा तीसरा पॉइंट्स, जो सेविंग आपकी है जिस जिससे जिसको इन्वेस्ट करके आप wealth क्रिएट करना चाह रहे हैं, वो देखें कि वो पैसे की उन पैसे की ज़रूरत आपको कितने दिनों तक नहीं है। सामान्य अवस्था में कहा जाता है कि यदि वो पैसे जिसकी ज़रूरत आपको कम से कम पाँच सालों के लिए नहीं है, वही पैसे आप mutual fund में इन्वेस्ट करें, अदरवाइज it is better आप बैंक में इन्वेस्ट करें जहाँ के साढ़े सात आठ परसेंट के आसपास आपको रिटर्न, सिक्योर रिटर्न मिलेगा विदाउट हैविंग एनी रिस्क। लेकिन यदि वो पैसे आपके पास तीन वर्षों के लिए पैसे हैं और यदि आपने mutual fund में लगा दिया, तो जब हम mutual fund की बातें करते हैं तो नॉर्मल कोर्स में ये इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund की बातें करते हैं और ये पैसे इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund के पैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट होते हैं और स्टॉक मार्केट हमेशा अंडुलेटिंग होता है। सो यदि आप चाहते हैं कि इससे wealth बने, क्योंकि अंडुलेटिंग है, पता नहीं आपको दो साल के बाद पैसे हों, जैसे कोरोना के जस्ट पहले किसी ने पैसे लगाए होंगे तो डेढ़ दो साल तक जो है वो बियरिश फेज में मार्केट रहा, यदि उस टाइम पैसे की जरूरत हो तो आप क्या करेंगे। सो सामान्य अवस्था में देखना ये चाहिए कि यदि कम से कम पाँच वर्षों का समय है, टाइम टेन्योर है आपके पास, उस पैसे को ही mutual fund में इन्वेस्ट करें, अदरवाइज ये बेहतर है आपके लिए कि बैंक में फिक्स डिपॉजिट के रूप में कर दें, जहाँ साढ़े सात आठ परसेंट के आसपास आज के दिन में आप भी आपको सुरक्षित रिटर्न मिलता रहेगा। चौथी सावधानी कि हमें इन्वेस्टमेंट करना हो तो हम एसआईपी मोड से करें या लमसम मोड से करें। हालांकि ये सवाल, ये क्वेरीज काफ़ी सारे इन्वेस्टर पूछा करते हैं हमसे। जनाब, इसमें समझने वाली बात यह है कि सबसे पहले एसआईपी मोड ऑफ इन्वेस्टमेंट और लमसम मोड ऑफ इन्वेस्टमेंट की परिस्थितियां अलग होती हैं। एसआईपी मोड यदि आप रिकरिंग सेविंग कुछ कर पा रहे हैं तो उससे एसआईपी कर पाएंगे। लमसम तभी कर पाएंगे जब आपके पास कुछ पैसे हैं। यदि आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप लमसम नहीं कर सकते। इसका मतलब जिसके पास पैसे हैं, ये सवाल उनका है कि हमें लमसम करना चाहिए या एसआईपी करना चाहिए। जनाब, मेरे व्यक्तिगत विचार में इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund में लमसम करना आ, मैं समझता हूँ बहुत बेहतर नहीं है, बिकॉज हो सकता है समबडी टोल्ड कि you can not time the market. ये आपको पता नहीं चलता है कि मार्केट अब इससे नीचे नहीं जाएगा या इससे ऊपर नहीं जाएगा। हो सकता है कि जब आपने लमसम इन्वेस्ट किया हो, मार्केट पिक पे हो और जिस दिन इन्वेस्ट किया नेक्स्ट डे से ही मार्केट जो है गिरना शुरू कर दे, तो मालूम होगा दस लाख रुपए लगाए और अगले दिन वो पंचानवे हज़ार रुपये हो गए। तो अब सवाल ये है कि जिनके पास लमसम पैसे हैं वो क्या करें। उनके पास दो ऑप्शंस हैं। ये दोनों ही ऑप्शंस जो हैं, कौन सा किसको सूट करता है, आप उसके कैपेबिलिटी पर डिपेंड करता है। पहला ऑप्शन तो ये है कि आप उस पैसे को सेविंग फंड में डाल दें और जिस तरह से एसआईपी आप यूज़ इन्वेस्ट करते हैं उसी तरह से आप, आप एक मैंडेट, ईसीएस का मैंडेट देते हैं कि हर महीने इतने रुपए टारगेट फंड में हमारा इन्वेस्टमेंट होगा, वो आपके सेविंग फंड से पैसे करते रहेंगे। लेकिन इसमें दो समस्याएं हैं। एक समस्या है कि आपको हमेशा आपके सेविंग फंड में पैसे दिखते हैं और वो पैसे दिखते ही कुछ न कुछ ज़रूरतें हमें याद आ जाती हैं और हो सकता है वो पैसे हम खर्च कर दें। एक समस्या ये है कि आप इमोशनली आप कितने स्ट्रांग हैं ये देखना पड़ेगा आपको। नंबर दो कि चूंकि एसआईपी मोड ऑफ इन्वेस्टमेंट में हर महीने पैसे सेविंग अकाउंट से जाएंगे तो जो रिमेनिंग अमाउंट बचेगा उस पर ढाई से तीन परसेंट का ही आपको इंटरेस्ट मिलता है, जो काफ़ी कम है, क्योंकि साढ़े पाँच छः परसेंट के आसपास के रिटेल इन्फ्लेशन है और ढाई तीन परसेंट के आसपास सेविंग में ब्याज मिलता है। इसका मतलब पैसे की वैल्यू जो है कम हो रही है, परचेजिंग पावर कम होती जाती है। दूसरा ऑप्शन है जो इन दोनों से बचाव करेगी कि आपका टेप आपको पैसे दिखेंगे भी नहीं और रिटर्न भी ढाई तीन परसेंट से बेहतर मिलेगा रिमेनिंग फंड में। इसके लिए आप S T P, systematic transfer plan use कर सकते हैं कि सारे पैसे लिक्विड फंड में डाल दें और लिक्विड फंड में ये मैंडेट दे दें कि हर महीने इससे कितने इंस्टॉलमेंट निकल के किस टारगेट फंड में जाएंगे वो अपने आप जाता रहेगा। रिमेनिंग फंड जो लिक्विड फंड में रहेगा उसमें आपको पाँच छः परसेंट के आसपास रिटर्न मिलेगा। हालाँकि यदि फिगर वाइज दोनों को कंपेयर करें तो हमें लगता है कि एसटीपी बेटर है, क्योंकि एसआईपी के केस में एक तो पैसे दिखते हैं, हो सकता है पैसे मैं खर्च कर दूं, दूसरा रिमेनिंग फंड में रिटर्न भी काफ़ी कम ढाई तीन परसेंट के आसपास है, जबकि यहाँ पैसे में दिखते नहीं, हमें लगता है कि mutual fund में हमने इन्वेस्ट कर दिया और रिटर्न और रिमेनिंग अमाउंट में जो रिटर्न है वही पाँच छः सात परसेंट के आसपास है। लेकिन इसमें एक समस्याएं हैं कि चूँकि लिक्विड फंड से हर महीने अमाउंट ट्रांसफ़र होकर टारगेट फंड यानी जो भी अब टारगेट फंड है वहाँ जा रहे जा रहा है, तो हर महीने capital gain का कुछ ना कुछ कैलकुलेशंस होता है। हालांकि इसको यदि आप सोच कैलकुलेट करना चाहेंगे तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड जॉब है। हालांकि इस बारे में जो mutual fund, जिस mutual fund में आपने इन्वेस्ट किया है, जैसे उसके आरटी या तो केम्स होंगे या केफिन टेक्नोलॉजी होगा, जो भी आपका आरटीए है, यदि आरटीए को रिक्वेस्ट करेंगे कि पूरे साल का capital gain टैक्स दे दे, तो जनाब ये सुविधाएं ऑनलाइन आपको मिल सकता है, या तो केम्स में जाएं या केफिन टेक्नोलॉजी में जाएं, जिसका फंड आपके पास है, तो capital gain का स्टेटमेंट आपको मिल जाएगा, आपको मैनुअली कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो मेरे हिसाब से यदि आपके पास लमसम के पैसे हैं आप उसको एसटीपी कर लें। पांचवा पॉइंट, जब आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, मीन्स सेविंग को Wealth Creation के प्रोसेस में डाल रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो आप हमेशा इन्वेस्ट करते रहें। उदाहरण के तौर पे यदि आपने पाँच हज़ार रुपये मंथ की एसआईपी की 2024 में, तो निश्चित रूप से एक साल के बाद आपके इनकम में कुछ न कुछ इंक्रीमेंट, यदि नौकरी करते हैं इंक्रीमेंट मिलेगा या जो भी आपको मिलता है, तो कोशिश करें कि हर साल यदि एसआईपी कर रहे हैं तो टॉपअप करते हैं, या यदि लमसम भी होता है तो बीच बीच में आप उसमें इन्वेस्ट करते रहें। हालांकि ये लगता है कि ये बेकार चीज़ें, कुछ नहीं होता है, लेकिन हमने एक लाइव एग्जाम्पल लिया हुआ है। हमने माना कि आपने पाँच हज़ार रुपये पर मंथ का एसआईपी किया हुआ है और जिस mutual fund में एसआईपी किया हुआ है, मान के चलें कि उसमें पंद्रह परसेंट का एप्रिसिएशन एप्रिसिएशन यानी रिटर्न है और दस वर्षों के लिए किया आपने, तो दस वर्षों के बाद टोटल इन्वेस्टमेंट आपके छः लाख रुपए होंगे और पंद्रह परसेंट के हिसाब से ये कॉर्पस करीब तेरह लाख छिहत्तर हज़ार के आसपास बनता है। ये तो तब जब आपने कोई टॉपअप नहीं किया। लेकिन यदि आप एक दूसरा आपका फ्रेंड्स है, उसने भी पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी की है, लेकिन उसने एक एडिशनल वो किया कि एवरी ईयर वो पाँच परसेंट टॉपअप करेगा। पाँच हज़ार का पाँच परसेंट जनाब ढाई सौ रुपये पर एनम टॉपअप करेगा। इसका मतलब पहले बारह महीने ये छः छः हज़ार सॉरी साठ हज़ार रुपये इन्वेस्ट करेंगे, दूसरी साल पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये, तेरहवें महीने से लेकर चौबीस महीने तक पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये, और इसी हिसाब से अगले दस साल तक वो करते रहेंगे। तो इस हिसाब से हम देखते हैं कि पूरे दस वर्षों में जो टोटल investment होता है ढाई परसेंट का, सॉरी पाँच परसेंट का टॉपअप करने से it comes to सात लाख चौवन हज़ार के आसपास, और कॉर्पस बनते हैं आपके सोलह लाख बत्तीस हज़ार के आसपास। अब यदि इन दोनों फिगर को कंपेयर करें कि जहां हमने छः लाख लगाए थे वहां मिले तेरह लाख छिहत्तर हज़ार, जहां हमने सात लाख चौवन हज़ार लगाए वहां मिले सोलह लाख बत्तीस हज़ार। इसका मतलब investment जो मेरा एक लाख चौवन हज़ार हमने अधिक लगाए और उसके एवज में जो हमें कॉर्पस अधिक मिले वो मिले दो लाख छप्पन हज़ार। ये तो जनाब हमने पाँच परसेंट का दिया, आप दस परसेंट कर सकते हैं। तो ये एग्जाम्पल देने का पर्पस है कि छोटे अमाउंट से टॉपअप करते हैं तो आपको कुछ दिक्कत भी नहीं होती है और लॉन्ग रन में एक ये बहुत बड़ा कॉर्पस क्रिएट हो जाता है। अब फ्रेंड्स, कंक्लूड करने के पहले एक चीज़, <clears throat> जैसे मैंने पहले चर्चा की कि mutual fund में पैसे दो गुने भी होते हैं, तीन गुने भी होते हैं, आधे भी होते हैं, और आपको सोशल मीडिया पर हमेशा दो गुने, तीन गुने, चार गुने वाले कॉन्टेक्स्ट मिला करेंगे, आपको टेक्स्ट या वीडियो मिला करेंगे, आधे वाले नहीं मिला करेंगे। और ये बात भी सच है जो मैं बता रहा हूँ कि इस, इस हिसाब से करें। कुछ लोग कहते हैं अरे क्या करना यार, हमें तो दोगुने पैसे हो गए। जनाब ये दोगुने पैसे होते हैं, लेकिन सारे एनालिसिस, सारे रिसर्च, सारे कायदे कानून उन दिनों के लिए बने होते हैं जब फेवरेबल सिचुएशन ना हो। फॉर एग्जांपल, एक आम तौर की भाषा में ट्रैफिक रूल्स हैं कि आप बाइक चलाएं तो हेलमेट पहन के चलें, कार चलाएं तो सीट बेल्ट बांध के चलें। मान लिए दो फ्रेंड, एक फ्रेंड हमेशा बाइक चलाया हेलमेट बांध के, कार चलाया बेल्ट बांध के, दूसरे ने ज़िंदगी भर में कभी कुछ नहीं किया, ना उन्होंने हेलमेट लगाया ना कार की बेल्ट बांधी। जब वो साठ साल के हुए तो जिसने हेलमेट लगाया था उसको स्पॉन्डिलाइटिस वगैरह का प्रॉब्लम हो गया, और जिसने हेलमेट नहीं लगाया था वो उसे कुछ नहीं हुआ। उसने उसको कहा कि देखो तुमने ज़िंदगी भर हेलमेट बांधा, क्या हुआ, तुमको भी कुछ नहीं हुआ, मुझे भी कुछ नहीं हुआ। जनाब ये फैक्ट बिल्कुल सही है, लेकिन यदि इन बीच किसी एक का एक्सीडेंट हो गया होता तब समझ में आता कि हेलमेट बांधने से फ़ायदा क्या है और हेलमेट नहीं बांधने से घाटा क्या है। Because जनाब investment में भी, में भी और पूरी लाइफ में भी, जैसे कहते हैं कि फिल्म में रीटेक होता है, बार बार रीटेक होता है, एक बार नहीं, दूसरी बार करें, तीसरी बार करें, लेकिन ज़िंदगी में और investment में रीटेक की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है। यदि एक्सीडेंट हो गया, आपकी जान निकल गई, मरने के लिए एक ही गोली काफ़ी है। उसी हिसाब से आपने investment किया, कोरोना आ गया, आपके पैसे आधे हो गए, दस लाख था पाँच लाख हो गए। जनाब हमारे लिए वही काफ़ी है। इसलिए ध्यान रखें कि आप पैसे को जादू के हिसाब से ट्रीट ना करें। जादू से पैसे कभी नहीं बनते। यदि आपको सस्टेन करना है फॉर द लॉन्ग टाइम तो आपको कायदे कानून सिस्टमेटिक सिस्टमेटिक ढंग से आपको पैसे इन्वेस्ट करने पड़ेंगे, चाहे mutual fund में करें, ज़िंदगी में करें या कहीं करें। Thank you.